नमस्ते, video में हम मैथ्स का एक जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है quadratic इक्वेशन, उस पर बात करेंगे। इसका मैंने एक पार्ट वन बनाया है जो मैंने अपलोड कर दिया है चैनल के ऊपर, आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, पहले उसको देख लीजिएगा आप, उसके बाद में आपको ये part 2 समझ में आ पाएगा। ठीक है दोस्तों, ये सारे एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। आप देख रहे हैं bankers point न्यूज़ की दुनिया डॉट कॉम को भी विजिट कीजिए, आने वाले टाइम में बहुत सारा मटेरियल आने वाला है वहाँ पे। इसको दो पार्टों में मैंने पढ़ाया है, जैसे हर टॉपिक को पढ़ाता हूँ। पहला सिंपल जो मैंने पार्ट वन में डाल दिया है, नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा, और part 2 जो मॉडर्न क्वेश्चन आज के टाइम पे कुछ एग्जाम्स में जिससे क्वेश्चंस आ रहे हैं। ठीक है दोस्तों, इसके लिए मैंने ये पांच एग्जाम्पल्स उठाए हैं। ठीक है, इन एग्जाम्स के पल्स के थ्रू मैं बताना चाहूँगा कि आजकल वो आपको मॉडर्न टाइप पे कैसे बताएगा, मतलब फंसाने की कोशिश करता है या फिर कैसे टाइम कंज्यूम करने की। पहला क्वेश्चन जिसमें x माइनस वन को इसमें डिवाइड करके पहले क्वाड्रेटिक बनानी है, उसके बाद में उसको सोल्व करना है। कितना टाइम है थोड़ी हमारे पास, इतना टाइम नहीं है हमारे पास। तो इसकी क्या डायरेक्ट ट्रिक है वो मैं आपको इस video के लास्ट सेक्शन में बताने वाला हूँ। ठीक है, वहाँ पे हम इसको आपको डायरेक्ट ट्रिक इसकी बता देंगे। ठीक है, बाकी क्वेश्चंस की देखो एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले इस अंडर रूट वाले क्वेश्चन की बात करते हैं। SBI PO प्री में भी इसी पैटर्न पे क्वेश्चन देखने को मिला था। बीओबी का जो ये एग्ज़ाम हुआ था पीओ का 2016 को, उसमें भी ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिला था। ठीक है, अब आप में इसको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अंडर रूट आ गया, टुकड़े कैसे होंगे, मल्टीप्लाई कैसे होगा, वो आजकल उसको पता है कि एग्जाम में पॉसिबल नहीं है एग्जामिनर को कि अंडर रूट के टुकड़े करने, टाइम बड़ा लग जाता है। अगर आ भी जाएगा तो कोई भरोसा नहीं है, लेकिन ऐसा आता नहीं है क्वेश्चन। अगर आ जाएगा तो फिर उसको आप जो बेसिक मेथड है उससे सोल्व कर लीजिए, अगर आपके पास टाइम बचता है तो, नहीं तो उस क्वेश्चन को आप छोड़ दीजिए। ऐसा क्वेश्चन जो आता है कई बार चार भागों में आपको क्वेश्चन दिखता है, तो वो उसका मतलब टुकड़े करके दिए हैं उसने, आपको टुकड़े करने की ज़रूरत नहीं है, फैक्टर्स करने की ज़रूरत नहीं है। अब जैसे कि टू एक्स स्क्वायर, इसको मल्टीप्लाई कर रहा हूँ मैं अंदर की side, minus four x minus under root thirteen x plus two under root thirteen. ठीक है, इसको मैंने जीरो बराबर लिख दिया। अब इसको मैं यहाँ से देखो टुकड़े करने के दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। टू एक्स को मैंने कॉमन लिया फटाक से, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स माइनस टू। ठीक है, यहाँ से under root minus under root तेरह को कॉमन ले लो। ठीक है, तो यहाँ से भी एक्स माइनस टू आ जाएगा। इतना आने के बाद तो आपको फिर डायरेक्ट पता होना चाहिए कि एक वैल्यू x बराबर दो आ रही है। ठीक है, एक value x is equal to under root thirteen by टू आ रही है। अब इतनी तो हालत ख़राब नहीं होगी कि x minus two is equal to zero करके देखना पड़ेगा होपफुली, ठीक है। तो two x minus under root thirteen is equal to zero करेंगे तो वहाँ से under root thirteen by two आ जाएगा, ये दो वैल्यू आ जाएंगी। ऐसे ही अगर आप इसको देखेंगे तो ये भी टुकड़ा पहले से ही हुए हुए रखें, फिर इन दोनों को आप कंपेयर कर लीजिए जैसे मैंने पार्ट वन में आपको समझाया है, ठीक है दोस्तों। तो ये अंडर रूट वाला कॉन्सेप्ट हो गया अपना। दूसरा ये जो फोर्थ नंबर का जो क्वेश्चन है ये अपना पार्ट वन वाली वीडियो जैसा ही हो गया। फिर आती है लीनियर इक्वेशन की बात, ठीक है। लीनियर इक्वेशन में जैसे दोस्तों आज तक आपने किया है, छोटी क्लासेज में किया है, पहले किया है, वैसे ही कीजिए उसको, ठीक है। कैसे करना है एक बार मैं आपको बता देता हूँ। X minus three y is equal to twenty four, x y की टर्म्स एक साइड ले आइए, ऐसे आपको कॉपी में ही लिखना पड़ेगा। उसके बाद में two x minus y is equal to minus eleven, x y को एक साइड लाएंगे तो ये हो जाएगा। अब ऊपर वाली टर्म को आपको दो से मल्टीप्लाई करना है, इसको दो से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। दो से मल्टीप्लाई करने के बाद में ये पूरा दो से मल्टीप्लाई होगा यहाँ से लेके यहाँ तक। क्यों दो से मल्टीप्लाई किया? क्योंकि इस टू एक्स के मल्टीपल को और इस एक्स के मल्टीपल को अपने को बराबर करना है, ठीक है। तो ये टू एक्स हो गया minus six y is equal to forty eight, ठीक है। नीचे टू एक्स है ही, ठीक है, minus y is equal to minus eleven. अब इसको जब हमेशा से करते आए हैं ऐसे, ये माइनस, ये प्लस और ये भी प्लस, चेंज हो जाएंगे सारे साइन। अब ये प्लस ऊपर वाला, ये नीचे वाला माइनस, दोनों कट जाएंगे। तो फिर y की टर्म बताएगी minus six y plus y minus five y, ठीक है, minus five y is equal to forty eight, और फिर ये प्लस हो गया, प्लस इलेवन कितना आ जाएगा फिफ्टी सेवन। तो यहाँ से जो अपनी y की वैल्यू आ जाएगी वो फिफ्टी सेवन बाई फाइव आ जाएगी, ठीक है। ये यहाँ तक समझ में आया, और ये माइनस आएगा क्योंकि यहाँ पे माइनस है। ये y की वैल्यू आ गई minus fifty seven by five. इस वैल्यू को आप इस इक्वेशन में रख लीजिए। बोलो बहुत डिफिकल्ट हो रहा है, डिफिकल्ट कुछ नहीं है, आराम से आप कर सकते हो। कैलकुलेशन स्पीड आपको लीनियर इक्वेशन के लिए बढ़ानी पड़ेगी। Y की जगह minus fifty seven by five रख दो, minus fifty seven by five multiply by three. मैं इक्वेशन में वैल्यू रख रहा हूँ जो अपनी जो इक्वेशन लिखी हुई है ना, x is equal to three y plus twenty four में, प्लस ट्वेंटी फोर, अब इसमें क्या है, बोले तो कैलकुलेशन डिफिकल्ट है भाई, कुछ डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा सा पेशेंस रखोगे। नीचे फाइव लिखा, ये मल्टीप्लाई कर रहा है फिफ्टी सेवन को थ्री से। यहाँ तो या तो आपको टेबल याद होनी चाहिए या फिर आपको थोड़ा सा मेथडोलॉजी पता होनी चाहिए। मेथडोलॉजी ये है कि फिफ्टी सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करना है तो फिफ्टी को थ्री से कर लो वन फिफ्टी, फिर सेवन को थ्री से कर लो ट्वेंटी वन, तो दोनों को जोड़ दो वन सेवेंटी वन। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद वन सेवेंटी वन आएगा। ट्वेंटी फोर को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो वन ट्वेंटी आएगा। इनको करने के बाद में लास्ट में अपने पास आ जाएगा minus fifty one divide by five. अब देखो आपको फाइव से डिवाइड करके भी देखने की जरूरत नहीं कौन सा बड़ा है, क्योंकि फाइव जब नीचे की साइड आपका सेम वैल्यू आ रहा है तो इसे आप काट दिया करो उसके टाइम पे, कंपेयर करने के टाइम पे, उसके बिना ही कंपेयर करके देख लिया करो। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे माइनस फिफ्टी सेवन बड़ा है या माइनस फिफ्टी वन बड़ा है, माइनस फिफ्टी वन बड़ा है, तो यहाँ पे easily x greater than y अपना आंसर हो जाएगा। ये तो बड़ा इजी था, जैसे अपन ने हमेशा किया है, इसमें थोड़ी कैलकुलेशन फास्ट करने की कोशिश करके आप इसको ऐसे सोल्व करने की कोशिश कीजिएगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर टू आता है। क्वेश्चन नंबर टू में आपको सिर्फ आपको टाइम कंज्यूम करने के लिए आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट करके देने की कोशिश करता है, लेकिन है कुछ नहीं इसके अंदर। ये भी वही क्वेश्चन है जो मैंने पार्ट वन में बताया। इसके अंदर थोड़ा सा प्लस माइनस करना पड़ता है। इसमें डायरेक्ट कैसे करना है, जो थ्री को टू से मल्टीप्लाई किया, माइनस टू को टू से मल्टीप्लाई किया, डायरेक्ट एक जगह लिख लिया उसको। थ्री को टू से सिक्स एक्स स्क्वायर आ गया, माइनस फोर एक्स स्क्वायर आ गया, तो यहाँ से सीधा प्लस का टू एक्स स्क्वायर आ गया, लिख लिया डायरेक्ट अपन ने, प्लस का टू एक्स स्क्वायर आ गया। यहाँ से मैंने देखा माइनस फिफ्टीन एक्स, यहाँ से माइनस ट्वेंटी सिक्स एक्स, तो माइनस फोर्टी वन एक्स। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे माइनस फोर्टी वन एक्स आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे देखा थ्री को फोर से मल्टीप्लाई किया ट्वेल्व आ गया, यहाँ पे माइनस टू को माइनस फोर से मल्टीप्लाई किया तो प्लस का एट आ गया, तो दोनों जोड़ने के बाद में क्या आ जाएंगे प्लस ट्वेंटी। ऐसे आप डायरेक्ट इसको इक्वेशन बना लीजिए। ऐसे ही इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपकी डायरेक्ट इक्वेशन बन जाएगी, फिर उसको सोल्व कर लीजिए जैसा कि पार्ट वन में बताया गया था। अब आता है दोस्तों गेम चेंजर अपना ये वाला क्वेश्चन जो बीओबी में आ रहा है। होपफुली 99% आपको IBPS PO प्री में नहीं तो मेंस में तो ज़रूर ज़रूर मिलेगा ये क्वेश्चन। ठीक है, तो इसमें आपको क्या करना है, पहले इसको इसमें डिवाइड करो, फिर क्वाड्रेटिक बनाओ, ठीक है, उसके बाद उसको सोल्व करो जैसे मैंने पार्ट वन में बताया। लेकिन इतना टाइम है किसके पास, क्वाड्रेटिक इसको जब डिवाइड करोगे आप उसी में ही दो मिनट लग जाएंगे आपको। एक डिवाइड में पहले वाले में दो मिनट, दूसरे वाले में दो मिनट, फिर एक मिनट आपका क्वाड्रेटिक सॉल्व करने में हो गए पाँच मिनट एक ही क्वेश्चन के अंदर, फिर तो हो गया अपना पेपर। इसलिए इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन डायरेक्ट मैं आपको बनाने का तरीका एक बता रहा हूँ।
ये ट्रिक आपको इंटरनेट पे पहले कभी नहीं मिली होगी। ऐसा नहीं है कि इसमें कुछ बहुत ज़्यादा मैथमेटिकल रूल लगे, बहुत आसान है, कोई भी मैथ्स की थोड़ी सी समझ रखने वाला इस ट्रिक को बना सकता है। लेकिन लोगों ने ध्यान नहीं दिया अभी तक, क्योंकि पुराने पैटर्न्स के ऊपर ही लोग वीडियोस बना के चल रहे हैं। इसलिए हमारे चैनल पे आपको हमेशा नए पैटर्न के ऊपर वीडियो मिलेगी। आज तक का जो भी मटेरियल, जो आप क्वेश्चन आ रहे हैं, उस पैटर्न पे सारी वीडियो हम बनाते हैं, तो क्वालिटी पूरी मेंटेन रखते हैं, आज के डेट तक की अप टू डेट रखते हैं आपको। ठीक है दोस्तों, इसलिए आप हमारे चैनल को Subscribe भी करिए और अपने दोस्तों के साथ Share भी कीजिए, अपने हमारे साथ जुड़े रहिए। ठीक है, तो ले चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसका। ये रही अपनी ट्रिक। ठीक है दोस्तों, आपको इक्वेशन में कुछ क्यूबिक इक्वेशन देगा, कुछ उसमें डिवाइड देगा, उसको मैंने जनरलाइज करके सीधा लिख दिया है कि ऐसे आपको क्वाड्रेटिक डायरेक्ट बनानी है। क्वेश्चन के थ्रू देखेंगे अपन। देखो दोस्तों, कुछ मैथमेटिकल के पंडित आपको ये बोल सकते हैं कि साहब ये ट्रिक तो हर कंडीशन में अप्लाई नहीं है। नहीं है साहब, एक कंडीशन ऐसी है जिसमें ये वाला जो फैक्टर है ना, ये इसमें पूर्णतः भाग नहीं जाएगा, तो ये कंडीशन अप्लाई नहीं होगी। लेकिन ऐसा क्वेश्चन तो आपको देगा ही नहीं एग्जाम में। जब ऐसा क्वेश्चन आपको एग्जाम में दे देगा तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ही डिफिकल्ट हो जाएगा, बहुत ज़्यादा ही डिफिकल्ट हो जाएगा। वो क्वेश्चन बैंक एग्जाम में आने लायक ही नहीं रहेगा। इसलिए आपको इसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये तो एक नोट लगाया गया है कि कोई ये ना बोल दे कि इस चैनल पे गलत पढ़ाया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, आपको इसकी ओर ध्यान ही नहीं देना है, आपको एग्जाम में यही क्वेश्चन मिलेगा, मैं बोल रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं कैसे करना है। क्वेश्चन अपना ये रहा अपने पास। ठीक है, इसके अंदर सबसे पहले आपको देखना है कि जो भी वैल्यू आती हैं वो अपनी क्वाड्रेटिक इक्वेशन इसकी टर्म में आती है। अगर मैं ए की वैल्यू पता कर लूँ, बी की वैल्यू पता कर लूँ, सी की वैल्यू पता कर लूँ, तो मेरे को क्वाड्रेटिक पता चल जाएगी। तो ए बी सी की वैल्यू के लिए मैंने आपको एक डायरेक्ट फॉर्मूला दिया, हार्ड नहीं है बिल्कुल भी याद करना, बहुत सिंपल है। ए की वैल्यू पी के बराबर, यानी कि जो वाई क्यूब का मल्टीपल है उसके बराबर। बी की value Q minus A M, यानी जो ए यहाँ पे वैल्यू आई और जो एम यहाँ पे वैल्यू है और वाई स्क्वायर का मल्टीपल, और इसको पी एम भी बोल सकते हैं क्योंकि ए और पी की वैल्यू तो दोनों बराबर ही है, तो जैसे भी आपको याद करने में आसानी हो वैसे कर लो। सी की value direct S divide by M. अब मैं बताता हूँ आपको क्वेश्चन करने हैं। जैसे आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन देखी, आप क्यूबिक इक्वेशन देखी, तो आप इसको ऐसे लिख लो भाई, एक्स स्क्वायर फिर एक्स, फिर यहाँ पे कोई टर्म आएगी और फिर इज इक्वल टू जीरो। सबसे पहले देखो पी की वैल्यू क्या है, यहाँ पे पी की वैल्यू क्या है वन, तो ठीक है डन, पी की वैल्यू वन, वन यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद देखो क्यू की वैल्यू एक बार छोड़ो, उसके बाद देखो सी की वैल्यू क्या है यहाँ पे, एस बाई एम, एस की वैल्यू क्या है यहाँ पे ट्वेल्व और एम की वैल्यू क्या है वहाँ पे माइनस वन, यानी कि C is equal to twelve by minus one is equal to minus twelve, ठीक है। ये आपको लिख के करने की जरूरत थोड़ी है, तो आप डायरेक्ट कर लोगे। एस बाई एम करके देख लिया, वहीं पे twelve divide by minus one minus twelve, तो यहाँ पे माइनस ट्वेल्व रख दिया। बात आती है बी की, तो उसमें थोड़ा सा लिख लो। बी में लिख लिया एक्स स्क्वायर का मल्टीपल होता है ना क्यू की वैल्यू, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का मल्टीपल है नहीं है इस क्वेश्चन में, तो क्यू की वैल्यू हो गई zero. Minus P M, P की वैल्यू यहाँ पे वन है और जो एम की वैल्यू है वो माइनस वन है, तो बी की वैल्यू भी क्या आ गई, वन आ गई। तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये बन गई आपकी क्वाड्रेटिक, इसके अंदर बड़ी आसानी से बन गई, दस पंद्रह सेकंड के भीतर बन गई, इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए। दूसरा अपन ये वाली देख लेते हैं। सबसे पहले मैंने लिख दिया वाई स्क्वायर वाई, थोड़ी सी जगह छोड़ के लिख दिया जीरो। सबसे पहले मैंने देखा पी की वैल्यू क्या है, वन, तो वन ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है, पी की वैल्यू लगाने की। फिर मैंने बी छोड़ दिया, सी देखा, यहाँ पे minus twenty four divide by minus two क्या आ जाएगा, प्लस का ट्वेल्व, तो ये, ये लिख दिया जी भाई, प्लस का ट्वेल्व लिख दिया, ठीक है दोस्तों, प्लस का मैंने यहाँ पे ट्वेल्व लिख दिया। अब बात आती है बी की। बी के लिए थोड़ा सा लिख लो। बी के लिए लिखना है क्यू, क्यू की वैल्यू यहाँ पे फाइव है, ठीक है, माइनस पी एम, पी की वैल्यू एक और एम की वैल्यू माइनस टू, तो उन दोनों का जो मल्टीपल आएगा वो माइनस टू होगा, और इनको जब सोल्व करोगे तो यहाँ पे सेवन आ जाएगी वैल्यू, तो ये सेवन हो गई, ये क्वाड्रेटिक बन गई। इसके बाद में आप कोई भी क्वेश्चन आसानी से सोल्व कर सकते हो, क्वाड्रेटिक बन गई आपकी, ठीक है दोस्तों। दस से पंद्रह सेकंड इस क्वेश्चन को करने में आपको लगभग एक मिनट लगेगा, अगर आप मेरे तरीके से करोगे, बाकी तरीकों से करोगे तो चार से पाँच मिनट लगेगी। एक मिनट तो इस क्वेश्चन को आपको देना ही पड़ेगा। और ये क्वेश्चन आपको अगर इस तरीके से आता है तो ये आपको औरों से बहुत आगे ले जाता है, औरों से डिफरेंट बनाता है, ठीक है, तो कंपटीशन में आगे निकलने में आपकी हेल्प करेगा। तो इस मेथड को ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको कुछ और चीज़ें बताना चाहता हूँ क्वाड्रेटिक के रिलेटेड, कुछ लोग उसमें गलती कराते हैं। जैसे कहीं आपको दिया एक्स स्क्वायर की वैल्यू ट्वेंटी फाइव, ठीक है, एक इक्वेशन यही दे दी, तो यहाँ से आपकी जो एक्स की वैल्यू निकलेंगी वो एक होगी प्लस फाइव, दूसरी होगी माइनस फाइव, ठीक है। लेकिन अगर आपको x is equal to under root five दे दिया, अंडर रूट ट्वेंटी फाइव दे दिया, ठीक है, तो आपकी वैल्यू सिर्फ प्लस फाइव होगी, ठीक है फ्रेंड्स, आपकी वैल्यू सिर्फ प्लस फाइव होगी, यहाँ पे माइनस का कोई चक्कर नहीं पड़ेगा। क्वेश्चन में अगर ये लिखा हुआ आ रहा है तो x की वैल्यू प्लस माइनस फाइव, अगर ये लिखा हुआ आ रहा है तो सिर्फ वैल्यू प्लस फाइव, इसमें कई लोगों को कन्फ्यूजन होता है। दूसरा, एक्स क्यूब की वैल्यू अगर आपको वन ट्वेंटी फाइव दे रखी है प्लस में, तो यहाँ से आपकी x की वैल्यू आ जाएगी प्लस फाइव, लेकिन अगर आपको एक्स क्यूब की वैल्यू, ठीक है, माइनस वन ट्वेंटी फाइव दे रखी है, तो यहाँ पे एक ही वैल्यू आती है, x is equal to minus five. इन चीज़ों में कुछ लोग गलतियाँ करते हैं, तो ये मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है, इसमें भी कुछ आपको दे सकता है एग्जाम के अंदर। होपफुली आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपको कोई दिक्कत नहीं रही होगी। इससे पहले reasoning के दो video हमने डाल दिए हैं, उनके लिंक आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं और हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उनको देखना चाहते हो वहाँ पे देखिए। अगर अच्छा लगा हो video, हेल्पफुल लगा हो तो Subscribe कीजिए लेटेस्ट अपडेट के लिए, और Share कीजिए अपने दोस्तों की थोड़ी हेल्प कर दीजिए, उनको भी video मिल जाएगा तो उनकी एग्जाम में भी उनको हेल्प हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, और ये दोनों video reasoning के अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। दूसरा और वीडियोज़ आएंगे, जल्दी ही आएंगी, थोड़ा टाइम लग रहा है, क्वालिटी मेंटेन रख रहे हैं इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है वीडियोज़ के अंदर। अ, कोशिश कर रहे हैं पीओ प्री के पहले बहुत ज़्यादा टॉपिक कवर किए जाएँ। ठीक है दोस्तों, तो अभी के लिए good bye, best of luck, thank you very much.